नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैयालाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with KL sir में। दोस्तों आज फिर आपके लिए लेकर आया हूं राजस्थान जीके का टेस्ट। दोस्तों राजस्थान जीके के इस टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण लाजवाब 20 प्रश्न हैं जो कि राजस्थान की अनेक प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत उपयोगी है, जैसे कि रीट रीट अभी एसआई निकली हुई है, एसआई, उसके अलावा जितनी भी राजस्थान की परीक्षाएं होती हैं आरएस वगैरह, उन सभी में ये उपयोगी है, पटवारी वगैरह। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों पहला प्रश्न है, 1213 को मेवाड़ की गद्दी पर बैठा था 1213 ईस्वी को जैत्र सिंह, तेज सिंह, समर सिंह और रतन सिंह। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, जैत्र सिंह। दोस्तों 1213 ईस्वी में मेवाड़ की गद्दी पर जैत्र सिंह बैठा था और इस समय दिल्ली का जो सुल्तान था वो इल्तुतमिश था। इस समय दिल्ली का सुल्तान इल्तुतमिश था जैत्र सिंह के समय। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, मेवाड़ के जिस राजा को अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का सामना करना पड़ा उस शासक का नाम था जैत्र सिंह, रतन सिंह, समर सिंह, तेज सिंह। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब, रतन सिंह। अलाउद्दीन खिलजी ने रतन सिंह के समय ही मेवाड़ पर आक्रमण किया था 1303 ईस्वी में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, चित्तौड़ के दुर्ग की समुद्र की सतह से ऊंचाई है 1000 फुट, 1500 फुट, 1850 फुट और 2150 फुट। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर स, 1850 फुट। जो चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है, मेसा के पठार पर बना हुआ है चित्तौड़गढ़ जिले में, उसकी ऊंचाई समुद्र तल से 1850 फीट है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, एक विशाल सेना को लेकर अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली से चित्तौड़ की ओर प्रस्थान किया था 28 जनवरी 1203, 28 जनवरी बारह सौ तिरपन, 28 जनवरी 1280 और 28 जनवरी 1303। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर द, 28 जनवरी 1303। चित्तौड़ की तरफ अलाउद्दीन खिलजी ने 28 जनवरी 1303 को प्रस्थान किया था और 1303 ईस्वी में ही चित्तौड़ पर उसका अधिकार हो गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, 26 अगस्त 1303 को अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया था चित्तौड़ के दुर्ग पर, रणथंभौर के दुर्ग पर, सिवाना के दुर्ग पर और मांडलगढ़ के दुर्ग पर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर अ, चित्तौड़गढ़ के दुर्ग पर। 26 अगस्त 1303 को अलाउद्दीन खिलजी का चित्तौड़ के दुर्ग पर अधिकार हो गया था। इसी समय यहाँ पर चित्तौड़ का शासक था रतन सिंह और इसकी जो पत्नी थी पद्मिनी, पद्मिनी थी।
तो 1303 को चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, पद्मावत की रचना की थी अबुल फजल ने, मलिक मोहम्मद जायसी ने, अमीर खुसरो ने, फरिश्ता ने। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब, मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी और इस पद्मावत के अनुसार यह बताया जाता है कि जो अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था वो पद्मिनी के लिए, पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए किया था, पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए किया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, राजस्थान इतिहास कांग्रेस का उदयपुर में आयोजन हुआ था सोलह सौ उनहत्तर में, सत्रह सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ तिरसठ में और अठारह सौ उनहत्तर में। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर से उन्नीस सौ तिरसठ में। राजस्थान इतिहास कांग्रेस का उदयपुर में जो आयोजन हुआ था वो उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, महाराणा लाखा मेवाड़ की गद्दी पर बैठा था एक हज़ार बयासी में, ग्यारह सौ बयासी में, बारह सौ बयासी में और तेरह सौ बयासी में। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर द, तेरह सौ बयासी में। दोस्तों जो लाखा है, महाराणा लाखा, ये तेरह सौ बयासी ईस्वी में मेवाड़ की गद्दी पर बैठे थे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, हमीर हट की रचना की थी जोधराज ने, चंद्रशेखर ने, जायसी ने, फरिश्ता ने। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब, चंद्रशेखर ने। दोस्तों जो हमीर हट है उसकी रचना चंद्रशेखर ने की थी। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, बारह सौ छियानवे में दिल्ली की गद्दी पर बैठा था जलालुद्दीन, बलबन, अलाउद्दीन और इल्तुतमिश। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर स, अलाउद्दीन। दोस्तों बारह सौ छियानवे ईस्वी में जो अलाउद्दीन खिलजी था उसने अपने ससुर और चाचा जलालुद्दीन को मार करके गद्दी प्राप्त करी थी। तो बारह सौ छियानवे में यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर से अलाउद्दीन। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर विजय किया था एक हज़ार नब्बे में, तेरह सौ एक में, एक हज़ार निन्यानवे में, बारह सौ निन्यानवे में। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब, तेरह सौ एक में। दोस्तों तेरह सौ एक में अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर को विजित कर लिया था और इस समय रणथंभौर का जो शासक था वो था हम्मीर देव। हम्मीर देव इस समय रणथंभौर का शासक था। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, कुफ्र का गढ़ इस्लाम का घर हो गया, ये कथन था अमीर खुसरो का, फरिश्ता का, अलाउद्दीन का और हम्मीर का। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर अ, अमीर खुसरो का। दोस्तों कुफ्र का गढ़ इस्लाम का घर हो गया, ये प्रश्न जो है कई बार परीक्षाओं में आ चुका है, तो इसे आप वेरी मोस्ट मान लीजिए और एक तरह से अच्छी तरह से ध्यान रखना। इसमें अमीर खुसरो ने यह कथन कहा था जब अलाउद्दीन खिलजी ने जब अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर को विजित कर लिया था। चलिए अगला प्रश्न है तेरह, हम्मीर ने अपने अंतिम समय में जनता पर भारी कर लगा दिए थे, जनता उनके भार से दब गई थी। यह कथन किस इतिहासकार का है? विकल्प नंबर ए अमीर खुसरो का, दशरथ शर्मा का, फरिश्ता का और इल्तुतमिश का। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब दशरथ शर्मा का। दशरथ शर्मा ने कहा था कि हम्मीर ने अपने अंतिम समय पे जनता पर भारी कर लगा दिए थे और जनता उसके बाहर से दब गई थी। यह दशरथ शर्मा का कथन है। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, जालोर में चौहान राज्य की स्थापना की थी धर्मपाल ने, समर सिंह ने, कीर्तिपाल ने, उदय सिंह ने। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर से कीर्तिपाल ने। दोस्तों कीर्तिपाल चौहान ने जालोर के चौहान राज्य की स्थापना की थी और इसे शॉर्ट में कीतू चौहान भी कहा जाता था। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, बारह सौ पाँच में जालोर का शासक बना था धर्मपाल, कीर्तिपाल, समर सिंह, उदय सिंह। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर द उदय सिंह। बारह सौ पाँच में जालोर का शासक उदय सिंह बना था। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, कान्हड़ देव पुत्र था सामंत सिंह का, चागिक देव का, उदय सिंह का और धर्मपाल का। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ए सामंत सिंह का। जो कान्हड़ देव सोनगरा था ये सामंत सिंह का पुत्र था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, तेरह सौ पाँच में अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। तेरह सौ पाँच में चित्तौड़ पर, जालोर पर, रणथंभौर पर, मालवा पर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब जालोर पर। तेरह सौ पाँच में अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर आक्रमण किया था। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठारह, जालोर दुर्ग पर अलाउद्दीन का अधिकार था तेरह सौ दस में, तेरह सौ ग्यारह में, तेरह सौ पंद्रह में और तेरह सौ दस डबल बार आया है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब तेरह सौ ग्यारह। तेरह सौ ग्यारह में जालोर दुर्ग पर अलाउद्दीन का अधिकार था। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, कान्हड़ देव को एक चरित्रवान व्यक्ति बताया है फरिश्ता ने, अमीर खुसरो ने, दशरथ शर्मा ने, जायसी ने। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर से दशरथ शर्मा ने। दोस्तों जो राजस्थान के इतिहासकार है दशरथ शर्मा, उन्होंने कान्हड़ देव को एक चरित्रवान व्यक्ति बताया है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला और आखिरी बीसवां प्रश्न, उससे पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।
चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, यहाँ पर ये थोड़ी मिसप्रिंट है। प्रश्न नंबर बीस, हंसाबाई, हंसाबाई पत्नी थी जयसिम्हा की, लाखा की, अलाउद्दीन की और उदय सिंह की। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर ब, लाखा। जो हंसाबाई थी वो लाखा की पत्नी थी और ये जो हंसाबाई थी ये मारवाड़ की राजकुमारी थी। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो नए टेस्ट में, तब तक के लिए नमस्कार।